नमस्कार, एक बार फिर स्वागत है सभी दोस्तों भाइयों का। आपका कनाडा का स्टडी वीज़ा अगर नामंजूर हो चुका है तो ये वीडियो आपके लिए है। आज कनाडा का visa refusal rate more than 50 percent हो चुका है। 50 परसेंट से ज़्यादा स्टूडेंट्स के स्टडी वीज़ा नामंजूर कर दिए जाते हैं। रीज़न क्या है? सिर्फ और सिर्फ गलत कॉलेज और कोर्स का चुनाव। यदि आपने कोई ऐसा कॉलेज अप्लाई किया है जहां पे पढ़ने वाले स्टूडेंट्स को अच्छी नौकरियां नहीं मिल रही, जहां पे पढ़ने वाले स्टूडेंट का जीवन अच्छा नहीं है, जहां पे पढ़ाई का म्यार गिर रहा है, जहां पे आउटकम नहीं है, ऐसे कॉलेजों में प्रॉब्लम आ रही है। हाल ही में देखने में आया कि नियाग्रा कॉलेज, जो कि सरकारी कॉलेज बोला जाता है कनाडा में, इसके टोरंटो के अंदर दो तीन प्राइवेट कॉलेजों में भी इसकी पढ़ाई पढ़ाई जाती है, जिसको सैटेलाइट कैंपस कहा जाता है। हज़ारों ही बच्चों को वीज़े मिलते हैं हर साल। जब आप प्राइवेट कॉलेजों में जाते हैं उनके लिए ये बिजनेस होता है। बहुत सारे बच्चे जिनको मई इंटेक में admission मिला, मई इंटेक में वीज़ा मिला, जब वो क्लास अटेंड करने के लिए पहुंचे तो उनको बोला गया कि नहीं, आप सितंबर इंटेक में आइएगा क्योंकि आपने टाइम से एनरोलमेंट नहीं ली। बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम स्टूडेंट्स को आ रही है। हमारे पास हर रोज स्टूडेंट पहुंचते हैं। आज वीज़ा रिफ्यूज़ल होने के पीछे सबसे बड़ा रीज़न क्या है? एक कॉलेज के पास एक इंटेक में मान लीजिए सौ सीट्स हैं और उस कॉलेज द्वारा हजार बच्चों को admission दे दी जाती है। एक एम्बेसी में एक कॉलेज को सौ सीटें मिली गई हैं, उसके बावजूद बच्चों को वीज़ा आप अप्लाई करा रहे हैं तो रिफ्यूज़ल रेट बढ़ेगा। आपने जिस कॉलेज और जिस कोर्स में अप्लाई किया था उसमें जितनी सीटें थी उतने लोगों को वीज़े मिल चुके हैं, इसलिए आपका वीज़ा रिफ्यूज हुआ है। ध्यान रखिए कि जब आप स्टडी वीज़ा अप्लाई करते हैं, आपके द्वारा दी गई tuition fees, GIC, embassy fees Canada की इकोनॉमी का पार्ट बनती है। आज स्टडी वीज़ा पे जो बच्चे बाहर जाते हैं, ये एक इकोनॉमी का सोर्स है कैनेडियन गवर्नमेंट का। गवर्नमेंट किसी को भी वीज़ा रिफ्यूज करना नहीं चाहती। कैनेडियन सरकार चाहती है ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट आए, बट प्रॉब्लम कहाँ पे आती है? जब गलत ढंग से दाखिला दिया जाता है। हाल ही में आपने सुना होगा कि कैनेडियन गवर्नमेंट द्वारा मॉन्ट्रियल के सारे प्राइवेट कॉलेजों के वर्क परमिट रद्द कर दिए गए। क्यों हुआ ऐसा? क्योंकि क्यूबिक के प्राइवेट कॉलेजों ने छात्रों से पैसे लेके कॉलेज बंद कर दिए।
स्टूडेंट्स का नुकसान हुआ, कंट्री की बदनामी हुई, जिसके चलते आज कानून सख्त कर दिए गए। आज Canadian study visa artificial intelligence के द्वारा दिया जा रहा है। जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के मापदंड हैं, उसमें हर एक कॉलेज के हिसाब से वीज़ा मिलता है। यदि आपके नंबर बहुत अच्छे हैं, आपके IELTS में बैंड भी अच्छे हैं, पढ़ाई में गैप भी नहीं है, फिर भी आपका वीज़ा रिफ्यूज़ हुआ है, इसके पीछे रीज़न यही है कि जिस कॉलेज यूनिवर्सिटी में आपने अप्लाई करा है वहाँ का दाखिला सिस्टम खराब है और इमिग्रेशन डिपार्टमेंट ऐसे कॉलेज यूनिवर्सिटी को वीज़ा नहीं देना चाहता। बहुत सारे सरकारी कॉलेज जिनको बोला जाता है, ऐसे कॉलेजों के सैटेलाइट कैंपस होते हैं। टोरंटो के अंदर ही 15 से 20 ऐसे कॉलेज हैं जिसमें Niagara college, Georgian college, Saint Lawrence का Alpha college, Saint Clair college, Loyalist college, ऐसे बहुत सारे सरकारी कॉलेज जिनको पॉलिटेक्निक भी बोला जाता है, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन बोला जाता है, इनके द्वारा प्राइवेट कॉलेजों की जो संस्थाएं हैं उनके साथ टाई अप किए गए होते हैं, जहां पे कुछ ब्लैक बोर्ड कोर्स कराए जाते हैं बिजनेस से रिलेटेड। यदि आपको एक यूनिवर्सिटी में पढ़ना है, यूनिवर्सिटी का दाखिला हुआ है, तो आपको यूनिवर्सिटी के कैंपस में पढ़ना है। अगर आपको जॉर्जियन कॉलेज में पढ़ने जाना है तो जॉर्जियन कॉलेज के बैरी कैंपस में जाएंगे। अगर आपको सू कॉलेज में जाना है तो आप सू से मैरी में जाएंगे, तो आपको वीज़ा मिलेगा, तो आप वीज़े के हकदार हैं, क्योंकि मेन कैंपस के पास रिसोर्सेज होते हैं। अगर आपको मेन कैंपस से सीट मिली है, दैट मीन्स कि वो गोरों द्वारा चलाया जा रहा कॉलेज है, वो वहाँ के लोकल लोग चला रहे हैं जो क्वालिटी मेंटेन कर रहे हैं। जहाँ कारोबार आ जाता है वहाँ पे लालच आ जाता है और लालच के तहत वीज़ा रिफ्यूज़ हो जाते हैं। यदि आप 100% वीज़ा चाहते हैं और आपका वीज़ा रिफ्यूज़ हो चुका है पहले, आप इसको दोबारा लेना चाहते हैं, आपको मुझे एक बार मिलना पड़ेगा। इस वीडियो के साथ आपको नंबर नज़र आ रहा होगा, इस नंबर पे कॉल करके आप मेरे साथ अपॉइंटमेंट बनाइए, मैं जिम्मेदारी लूंगा, आपका वीज़ा लगेगा। क्या करना है हमने हमने आपको किसी ऐसे कॉलेज दाखिला देके कॉलेज में दाखिला देना है जहाँ का आउटकम अच्छा हो, जिस वजह से आपका वीज़ा लग जाएगा। सो आपको उदास नहीं होना, हिम्मत रखिए, हौसला रखिए। अगर आपका वीज़ा रिफ्यूज़ हुआ है, मुझे मिलिए, आपके वीज़े की जिम्मेदारी मैं लूँगा। धन्यवाद।